नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आप देख रहे हैं today audition. जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि सबसे पहले आपको हर अपडेट देखने को मिलेगी, चाहे वो इंडियन आइडल हो या फिर कोई भी रियलिटी शो हो। और मैं अपनी बात पे रहा हूं और मैंने आपको हर अपडेट दी भी है। और अगर जो आज इस वीडियो को पूरा देखेगा उसको आज ऐसी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी जो शायद किसी भी चैनल ने अभी तक कवर नहीं करी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं आज आपको इंडियन आइडल के ए टू जेड इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। बेसिकली क्या है वो भी ऑफिशियली और वो भी बिल्कुल प्रूफ के साथ। ऐसा नहीं कि कुछ भी मैं आपको बता रहा हूं बिना प्रूफ के साथ। मैं जो भी बात करता हूं प्रूफ के साथ करता हूं, तो प्रूफ के साथ ही दिखाएंगे आपको। और बेसिकली जो ये प्रूफ मैं दिखाने जा रहा हूं आपको प्रूफ के साथ, जो मैं ये बोल रहा हूं बार बार, ये मैं आप लोगों के लिए नहीं बोल रहा। मुझे पता है आप मुझ पर बहुत ट्रस्ट करते हैं। अगर मैं आपको ऐसे भी बोल दूंगा जब भी आप मान लोगे मेरी बात, लेकिन ये प्रूफ मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि कई बार जो सोनी टीवी या इंडियन आइडल वाले बात को पलट देते हैं और बोलते हैं कि भाई ऐसा हमने कहीं नहीं बोला, नहीं कहा है। तो उसके लिए मैं इस वीडियो को बना बता रहा हूं ताकि ये वीडियो से तो वो मिटा नहीं सकते, बाद में एडिट कर दें कुछ पता नहीं, लेकिन इस वीडियो के अंदर जो रहेगा उसको वो मिटा नहीं सकते। इसीलिए पूरा प्रूफ के साथ मैं उनके लिए ये बात बोल रहा हूँ। चलिए देखते हैं। आप इधर देखिए, मैंने गूगल खोला हुआ है। मैं इधर लिखूंगा सिंपली सोनी लिव, और सोनी लिव मैंने लिख दिया है, ये रहा। ये सोनी लिव एप्लीकेशन खुल गया है, सॉरी वेबसाइट खुल गई है। थोड़ा नीचे चलेंगे, सबसे नीचे आप देख सकते हैं टर्म्स ऑफ यूजेस, इस पे जाना है। इस पे जाने के बाद आप देख सकते हैं Indian Idol terms and condition. Simply click किया है मैंने और ये इधर पूरा टर्म्स और कंडीशन का चिट्ठा खुल चुका है। अभी मैं आपको बताऊंगा ये टर्म्स और कंडीशन। आप इधर देखिए, इधर साफ साफ लिखा हुआ है टर्म्स एंड कंडीशंस, साफ साफ इधर लिखा हुआ है। और जब जब इन्होंने ऑडिशंस के बारे में बताया तब तब इन्होंने तब तब इन्होंने टर्म्स और कंडीशन दिए। आप देख सकते हैं टर्म्स एंड कंडीशंस। अब वो टर्म्स और कंडीशन क्या है, और मैं पहले भी बोलता आया हूं कि भाई टर्म्स और कंडीशंस जरूर हम देखेंगे जब भी मुझे पता चलेगा बेसिकली टर्म्स और कंडीशन कहां पर है। हालांकि वो मिल चुके हैं टर्म्स और कंडीशन, वो ये हैं आपके सामने। चलिए अब देखते हैं बेसिकली क्या क्या है। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी बट इन्फॉर्मेटिव बहुत रहेगी जो बेसिकली सिंगिंग में अपना करियर बनाना चाहते हैं। सबसे पहले आप इधर देखिए, शो कौन सा है, इंडियन आइडल थर्टीन है, बिल्कुल सही। ये कंपनी का नाम है, ये भी ठीक है। शो मैनेजमेंट, ये पूरा मैनेजमेंट है। वेबसाइट ये रही, एप्लीकेशन ये रहा, चैनल कौन से पे आने वाला, इस सेट चैनल पे आने वाला, यानी सोनी एंटरटेनमेंट टेलीविजन पे आने वाला है। जो पार्टिसिपेंट हैं वो आप देख सकते हैं, ये पार्टिसिपेंट के बारे में है। एक चीज़ और जो एज की लोग पूछ रहे थे कि भाई उनको एज का नहीं पता, तो आप देखिए एज का गाइस कोई भी क्राइटेरिया नहीं है। बेसिकली जिनकी एज अठारह साल से नीचे वो भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। बट इधर साफ साफ लिखा हुआ है कि वो अपने पेरेंट्स की परमिशन लेकर विद प्रूफ के साथ आए या अपने पेरेंट्स को लेकर आए audition के लिए, जब भी उनका हो पाएगा। ये आप साफ साफ देख सकते हैं, for participate who are under eighteen, जो अठारह साल से नीचे हैं उनके लिए ये रूल है जो आप देख सकते हैं डार्क ब्लैक में लिखा हुआ है। अब आप इधर देखिए ऑडिशनरी, इधर ये टॉप फिफ्टीन कंटेस्टेंट्स को सिलेक्ट करेंगे ओवरऑल इंडिया के अंदर। टॉप फिफ्टीन कंटेस्टेंट लेंगे, आप इधर साफ साफ देख सकते हैं। Short listed participate who participate in the qualify round till top fifteen contestant are selected, यानी कि टॉप फिफ्टीन पंद्रह कंटेस्टेंट लिए जाएंगे। आप इधर थोड़ा नीचे चलेंगे तो आपको और चीजें नजर आएंगी। और इधर आप देखिए क्वालिफाइड राउंड कौन कौन से राउंड होंगे। सबसे पहला होगा आपका साइलेंट audition, उसके बाद ओपन audition होगा, फिर सोनी लिव के ऊपर डिजिटल audition होगा। जी हाँ दोस्तों, डिजिटल ऑडिशंस भी होंगे। फिर सिटी audition होगा और उसके बाद कलिंग राउंड होगा, उसके बाद लास्ट में थिएटर राउंड होगा। सबसे लास्ट में होगा गाइस थिएटर राउंड, याद रखना। अभी आप देख सकते हैं साइलेंट audition के अंदर किस तरह से होगा। म्यूजिक स्कूल्स के अंदर, इंस्टीट्यूट्स के अंदर इस जगह ये कंडक्ट किया जाएगा साइलेंट audition. फिर होगा guys open audition. Open auditions के अंदर सिटीज और जो भी मेंशन होगी वहां पर आपको बुलाकर ये audition कराया जाएगा। डिजिटल ऑडिशंस जैसा कि मैंने आपको बताया सोनी लिव के ऊपर भी होगा। इसका भी डेट आप देख लीजिए, एक अगस्त दो हज़ार बाईस से तीन अगस्त दो हज़ार बाईस तक चलने वाला डिजिटल audition. तो डेट याद रखिए, बाय चांस मैं वीडियो नहीं बना पाता तो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद सिटी ऑडिशंस होंगे, कलिंग ऑडिशंस होंगे, फिर थिएटर राउंड होगा। उसके बाद आप इधर देख सकते हैं गाला राउंड भी होगा, जिसके अंदर इंडिविजुअल परफॉर्मेंस को परफॉर्म करना होगा थिएटर के अंदर, जिसको हम गाला राउंड बोलते हैं। वहीं आप audition पीरियड आप देख सकते हैं, audition पीरियड आठ जुलाई से स्टार्ट हुए थे ऑडिशंस होने, और इधर आप देख सकते हैं लगभग तीन अगस्त दो हज़ार बाईस से ऑडिशंस खत्म हो जाएंगे। और तीन अगस्त दो हज़ार बाईस को आपको पता है डिजिटल राउंड आपका होने वाला है। थोड़ा नीचे चलेंगे तो आपको और चीज़ें मिलेंगी, जैसे जो भी आपको अपना ऑफलाइन जो फॉर्म आप फिल करेंगे उसके अंदर क्या क्या रिक्वायरमेंट है। इस उस फॉर्म के अंदर आप क्या भरोगे, अपना नेम भरोगे, जेंडर भरोगे, मोबाइल नंबर भरोगे, alternative mobile number, date of birth, email I D, state, city और अपने पेरेंट्स के बारे में। अगर आप अठारह साल से नीचे हैं तो वो पेरेंट का प्रूफ के भाई हाँ आपको इंडियन आइडल में जाने का मौका दिया जा रहा है, पेरेंट्स की परमिशन फुल है, वो आपको इधर लगेगा।
ये कहाँ पर होगा? ये रजिस्ट्रेशन आपको जब आप जाओगे ग्राउंड audition देने वहीं आपको फिल करने का मौका मिलेगा। तो ये सब कुछ फिल करना उधर। वहीं आप देख सकते हैं क्या चीज़ आप ले जा सकते हैं, क्या वैलिड है। मैंने तो आपको बोल दिया था कि आप सीधा आधार कार्ड ले जा सकते हैं। जिन लोगों के पास आधार कार्ड नहीं है वो पैन कार्ड भी ले जा सकते हैं, अपना ड्राइविंग लाइसेंस भी ले जा सकते हैं, पासपोर्ट, वोटर I D card, कुछ भी ले जा सकते हैं जिसके अंदर एक आपके पास आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए। वहीं आपके पास एक वैलिड प्रूफ एज का भी होना चाहिए जिसके अंदर आप passport, birth certificate, school certificate या फिर कोर्ट एफिडेविट बनवा सकते हैं। वहीं आप अपना बर्थ सर्टिफिकेट भी ले जा सकते हैं, नहीं तो स्कूल की कोई आईडी आपके पास है तो वो भी आप इधर ले जा सकते हैं। एड्रेस के लिए भी आप देख सकते हैं आधार कार्ड चल जाएगा, तो एड्रेस प्रूफ के लिए आधार कार्ड सही रहेगा। तो आधार कार्ड गाइस इधर चल जाएगा। एक तो वैलिड आइडेंटिटी प्रूफ के लिए आधार आपका आधार कार्ड चल जाएगा, दूसरा गाइस आपका जो ये है एड्रेस उसके लिए आधार कार्ड चल जाएगा। लेकिन जो आपकी एज है उसके प्रूफ के लिए आप अपना स्कूल का कोई सर्टिफिकेट ले जाइए, नहीं तो दसवीं की मार्कशीट ले जाइए, सही रहेगा। उसके अंदर एज मेंशन रहती है क्योंकि। वहीं आप इधर देख सकते हैं रिलेशनशिप, आपके पापा जो भी आपके साथ जा रहा है, आ, अगर आप अठारह साल से नीचे तो पता चलना चाहिए कि भाई ये आपके पापा हैं और उनका राशन कार्ड है तो फिर राशन कार्ड में सभी परिवार का नेम होता है, तो आपके पापा का नाम और आपका नाम रहेगा तो राशन कार्ड ले जा सकते हैं। नहीं है तो आप स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट ले जा सकते हैं, नहीं तो कोर्ट से आप एक एफिडेविट बनवा सकते हैं। ये जरूरी है गाइज ये डॉक्यूमेंट, और ये मैं नहीं बोल रहा, ये आप देख सकते हैं। मैं आपको आ, पहले बता दिया था कि सब ऑफिशियली है, कोई भी इधर उधर की बातें नहीं कर रहा। वहीं आप देख सकते हैं डिजिटल राउंड के लिए भी आपके पास आपका मोबाइल नंबर होना चाहिए ताकि जो ओ टी पी हो, वेरीफाइड ओ टी पी हो, वही नंबर आपका एक्सेप्ट किया जाएगा। बेसिकली ये टर्म्स कंडीशन काफ़ी ज़्यादा लंबी है, आप चाहें तो इस तरह से पूरा पूरा पढ़ सकते हैं, लेकिन जो मोटा मोटी था मैंने आपको बता दिया। और ये आप देख सकते हैं डेट और नेम, सिटीज़ कहाँ कहाँ शेड्यूल है, पूरा शेड्यूल इधर है। और शेड्यूल तो है लेकिन जो और चीज़ें हैं जैसे भाई जयपुर में कहाँ, भुवनेश्वर में कहाँ, गुवाहाटी में कहाँ, ये तीनों तो हमें पता है, लेकिन पटना, कोलकाता, इंदौर, लखनऊ, मुंबई, इनका भी प्लेस नहीं पता। जैसी मुझे पता चलेगा मैं आपको डेफिनेटली बताऊंगा। तो ये आप देख सकते हैं पूरा डेट और सब कुछ मेंशन इन्होंने किया हुआ है अच्छे से। तो पूरा टर्म्स और कंडीशंस को ध्यान से पढ़ने से पता चलता है कि भाई पूरा ऑफिशियली इन्होंने अच्छे से बनाया हुआ है, कोई भी चीज़ इन्होंने मिस नहीं की हुई है। तो अभी तक तो हमें इस वीडियो में ये जानने को मिला कि भाई एज क्या है, यानी एज प्रूफ आपका क्लियर हो गया, भाई आपकी एज कुछ भी हो आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जो लोग अठारह साल से नीचे उनका एक आइडेंटिटी प्रूफ और लगेगा, आप अपने पेरेंट्स का या फिर फादर या मदर का कोई आईडी कार्ड और उनको अपने साथ ले जा सकते हैं, क्योंकि वो ज़्यादा वैलिड रहेगा अगर आपकी एज अठारह साल से नीचे है तो। दूसरा हमें ये जानने को मिला कि भाई डिजिटल ऑडिशंस भी होंगे जो कि सोनी लिव ऐप के ऊपर होंगे एक अगस्त से तीन अगस्त तक, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। और और तो गाइज बाकी जो भी अपडेट आएगी मैं आपको बताता रहूँगा, और मैं इस टर्म्स कंडीशन को और ज़्यादा देख रहा हूँ कुछ इसके अंदर ऐसी चीज़ मिले जो आपको बतानी चाहिए वो भी आपको बताऊंगा। तो I hope आपको वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.